सभी सुनने वालों को मेरा नमस्कार। मैं doctor Rashmi Singh, assistant professor, department of education. आज जिस टॉपिक पर हम लोग बात करने जा रहे हैं वो टॉपिक मुझे हमेशा से बहुत अपील करता रहा है। जब भी मैं इसके बारे में सुनती थी तो मुझे लगता था कि बहुत मुझे यूनिक लगता था, और मैंने जब इस पर पढ़ लिया, जान लिया, तो मुझे लगा कि आपसे ये जानकारी साझा करनी चाहिए। और कई जगह कोर्स में भी है, नेट के भी कोर्स में कहीं कहीं है, बीएड बीएड में मुश्किल हो सकता है, पर एमएड और एमए के कोर्स में कहीं कहीं ये सिलेबस में भी है, तो ये आपके काम का है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं Metacognition से। कॉग्निशन पे हम लोगों ने कई बार बातें की हैं, हम लोगों ने कॉग्निटिव डेवलपमेंट थियरी पढ़ी है, पियाजे की पढ़ी है, ब्रूनर की पढ़ी है, और इन जनरल भी हम कॉग्निशन को बहुत बार इस्तेमाल करते हैं जब हम साइकोलॉजी या एजुकेशनल साइकोलॉजी पढ़ते हैं। तो यहाँ बात Metacognition की हो रही है। तो इतना तो हम सभी ने जाना है, जो नहीं भी जानते Metacognition को प्रॉपरली, कि Metacognition क्या है, कॉग्निशन अबाउट कॉग्निशन। तो स्टार्ट करते हैं हम। सबसे पहले इस बारे में जानकारी प्राप्त करने की कोशिश करते हैं कि कहाँ से प्रादुर्भाव हुआ है इसका, कब इस पर बात करनी शुरू की गई, कौन-कौन ऐसे मनोवैज्ञानिक हुए, साइकोलॉजिस्ट हुए जिनके काम को बेस बनाकर इसके प्रणेता ने इसकी शुरुआत की है। तो जब हम इसका लिटरेचर रिव्यू करते हैं तो हम पाते हैं कि विलियम जेम्स, ज्यां पियाजे एंड लेव वाइगोत्स्की का जो काम है वो कहीं ना कहीं इसका बेस प्रोवाइड करता है। The concept of metacognition has found its base in the works of this and that. Okay, तो विलियम जेम्स, हम लोग ज्यां पियाजे को जानते हैं, कॉग्निटिव थ्योरी के वो प्रणेता हैं, डेवलपमेंटल स्टेज थ्योरी है उनकी, लेव वाइगोत्स्की की सोशियो कल्चरल थ्योरी बहुत फेमस है, इसके अलावा उन्होंने कॉग्निटिव डेवलपमेंट पे भी बात की है, लैंग्वेज डेवलपमेंट पे भी बात की है, ऑल। विलियम जेम्स को अगर आप भूल गए हो तो आप रिकॉल कीजिए, जब हम लोग हिस्ट्री ऑफ एजुकेशनल साइकोलॉजी पर मैंने जो वीडियो बनाया था उसमें मैंने शेयर किया था आपसे कि William Wilhelm Wundt and William James, ये जो दो मनोवैज्ञानिक हुए हैं उनको एक तरह से फाउंडर ऑफ साइकोलॉजी कहा जाता है। हम्म और मैंने यहाँ से शुरुआत की थी उस लेक्चर में कि हमारा जो साइकोलॉजी का इतिहास है वो सौ सालों के आसपास बस पुराना है और इतने सालों में इतना इतना कुछ इसमें चेंज हो गया, रिसर्चेज हो गई, हम लोग को नई नई जानकारियां प्राप्त हुई। तो विल्हेम वुंट जो है वो इंट्रोस्पेक्शन के जन प्रणेता जनक माने जाते हैं और उसी तरह से विलियम जेम्स का भी काम इंट्रोस्पेक्शन पे है। तो इंट्रोस्पेक्शन क्या है? जब हम साइकोलॉजी का फर्स्ट चैप्टर पढ़ते हैं एजुकेशनल साइकोलॉजी का बीएड एमएड में, तो वो हमको बताता है कि एजुके what is psychology, foundations of educational psychology. तब वहाँ मेथड्स ऑफ एजुकेशनल साइकोलॉजी की बात जब चलती है तब सबसे पहला मेथड हमको इंट्रोस्पेक्शन पढ़ाया जाता है। बाद में बहुत उस पर क्रिटिक हो गया और वो अब बहुत लेस पॉपुलर है, पर फिर भी इंट्रोस्पेक्शन ने हमको क्या सिखाया? Reporting about one's own thought. यानी कि हमको इंट्रोस्पेक्शन में क्या करना होता है कि हम किसी भी मनोदशा से गुजरते हैं, मनोदशा से गुजरते हैं, तो उस दशा के गुजर जाने के बाद हमको झांकना होता है अपने अंदर, अपने मन के अंदर, और फिर हम उसका वर्णन करते हैं, उसको लिखते हैं, उसकी रिपोर्टिंग करते हैं कि क्या गुजरा होके।
तो ये एक तरीके से क्या है, थिंकिंग ओवर थिंकिंग ही तो है, क्योंकि जो हम सोच चुके हैं, जो हमारे मन से होकर गुजर गया, उसको हम पुनः सोच रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ये metacognition का एक प्रिमिटिव रूप हमको दिखता है इंट्रोस्पेक्शन में। ज्यां पियाजे जब कॉग्निटिव डेवलपमेंट थ्योरी की बात करते हैं और उसमें वो जो सबसे उनका उच्चतम स्तर है, जो फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज है, उसमें जब वो हाइपोथेटिको डिडक्टिव रीजनिंग की बात करते हैं, यानी कि एडोलेसेंट में, यानी कि 12 टू 19 इयर्स जिसका एज स्पैन है, उसमें वो वहाँ बात करते हैं कि यहाँ पर बालक की, किशोर की क्षमता जो होती है रीजनिंग की, वो एक उच्चतर स्तर की हो जाती है और वहाँ पर उसमें थिंकिंग अबाउट थिंकिंग की कैपेसिटी वो कहीं ना कहीं डेवलप कर लेता है। तो ये जो बातें उन्होंने cognition about cognition, thinking about thinking, knowing about knowing की जो की, उसने ये बेस प्रोवाइड किया metacognition के लिए। एंड वाइगॉट्स्की की सोशियो कल्चरल थ्योरी में जहाँ सेंस ऑफ कॉन्शियसनेस की बात होती है, जब वो बात करते हैं कि कॉन्शियसनेस जो है वो हमें थिंकिंग के लिए प्रेरित करता है। देखिए, जब आप metacognition थ्योरीज के बारे में पढ़ेंगे तो वो पाते हैं आप कि आपको लिटरेचर में मिलता है कि मेटाकॉग्निटिव थ्योरीज जो है वो कॉग्निटिव साइकोलॉजी पे ही बेस्ड हैं, कॉग्निटिव साइकोलॉजी और सोशियो कल्चरल थ्योरीज पर। तो कॉग्निटिव साइकोलॉजी में आपको ज्यां पियाजे मिल जाएँगे, सोशियो कल्चरल में वाइगॉट्स्की मिल जाएँगे और विलियम जेम्स साहब तो हैं ही। तो ये तीन मुख्य रूप से मनोवैज्ञानिक जो है वो metacognition की कहीं ना कहीं पृष्ठभूमि तैयार करके हमको देते हैं। हम्म, तो फिर नामकरण किसने किया, शुरू किसने किया, प्रणेता कौन है, फादर कौन है? J H Flavel. J H Flavel साहब के बारे में बता दें कि ये पियाजे साहब के ही शिष्य थे, यानी कि he was student of Jean पियाजे। तो वो मुख्य रूप से, निश्चित रूप से वो कॉग्निटिव साइकोलॉजी से प्रभावित थे और इन्होंने ये हमको metacognition का टर्म दिया। और metacognition का टर्म भी इन्होंने अपने ही एक इजाद किए हुए टर्म मेटा मेमोरी पे दिया। तो मेटा मेमोरी क्या हो जाएगी? Thinking about memory. Metacognition क्या हो जाएगा? थिंकिंग अबाउट थिंकिंग और कॉग्निशन अबाउट कॉग्निशन, या इसको क्या कह सकते हैं, it refers to one's knowledge concerning one's own cognitive processes, यानी कि हमारा खुद का जो कॉग्निटिव प्रोसेस हमारे अंदर चल रहा है उसके बारे में हम कितना ज्ञान रखते हैं, मतलब हम उससे ज्ञा-, हम उससे ज्ञान, मतलब हमारा उससे कुछ हम फेमिलियर हैं अपने थिंकिंग पैटर्न से या हम एकदम अनजान हैं। हम्म, और कॉग्निटिव प्रोसेसेस में क्या आ सकता है? मेमोरी, आपका attention, perception, comprehension and all, और सिंपली थिंकिंग अबाउट थिंकिंग और कॉग्निशन अबाउट कॉग्निशन, ये तो सभी जानते हैं और इस पर बात भी हो गई। फिर चलते हैं हम समझें कि है क्या metacognition. जब आप इसको पढ़ेंगे तो कई किताबों में, कई लिटरेचर में, कई आर्टिकल्स में ये आपको बहुत कंफ्यूजिंग सा मिलता है, जैसे मुझे भी मिला शुरू में, लेकिन फिर मैंने उसको सॉर्ट आउट किया तो मुझे पाया कि अच्छा ये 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 है। तो मैं आपको तीन डायग्राम से शो करूँगी, ये देखिए ये है, फिर इसके बाद ये है, फिर इसके बाद ये। शुरुआत यहाँ से करते हैं।
मैं आपको बता दूँगी कि ओवरऑल आप इसको कैसे समझिए। जब आप कहीं कहीं पाएँगे तो आपको metacognition के दो ही कंपोनेंट्स मिलेंगे, जिसमें कि एक होगा नॉलेज और एक होगा रेगुलेशन। वो ये भी डायग्राम शो करता है कि cognition of knowledge of cognition और रेगुलेशन ऑफ कॉग्निशन, इस तरह से। तो नॉलेज ऑफ कॉग्निशन जो है वो मेटाकॉग्निटिव नॉलेज हो जाता है और रेगुलेशन ऑफ कॉग्निशन जो है वो मेटाकॉग्निटिव रेगुलेशन हो जाता है। फिर मेटाकॉग्निटिव नॉलेज का क्या मतलब कि नॉलेज अबाउट वन सेल्फ, हम क्या हैं, कितना जानते हैं, कैसे जानते हैं, क्या सोचते हैं, क्या हमको आता है, क्या हमको नहीं आता है। इसमें भी देखिए आप कहीं पाएँगे तो ये भी मिलता है कि तीन लेवल होते हैं इसके। क्या? पहला ये कि हम जानते हैं कि हम क्या जानते हैं, दूसरा हम जानते हैं कि हम ये नहीं जानते हैं, और तीसरा कि हमको नहीं पता है कि हमको ये नहीं पता है। मतलब वो तो सबसे बेकार स्थिति है ना, क्योंकि हम जानते ही नहीं कि हम क्या नहीं जानते, यानी कि हमको पता होना चाहिए कि हमको क्या पता है, है ना। थोड़ा सा ये सोचने वाली बात हो जाती है। तो what we know, how we think, how we learn and ourselves के बारे में अगर आपको नॉलेज है तो वो मेटाकॉग्निटिव नॉलेज है। अच्छा, बड़ा कंफ्यूजन इसमें तब आता है जब आप मेटाकॉग्निटिव नॉलेज के सब पार्ट्स पढ़ना शुरू करते हैं, तो कहीं आपको मिलता है ये डिक्लेरेटिव, प्रोसीजरल और कंडीशनल, कहीं आपको मिलता है इस तरह से the learner, the learning task and the learning process, कहीं आपको मिलता है knowledge of person variable, knowledge of task variable and knowledge of strategy variable. तो आप यहाँ से जान जाइए कि जब आपको डिक्लेरेटिव, प्रोसीजरल और कंडीशनल मिलता है वो श्रॉ एंड डेनिसन का कंसेप्ट है, मतलब ये क्लासिफिकेशन उन्नीस सौ चौरानवे में इन्होंने दिया और ये वाला जो ओरिजिनल फ्लेवेल ने दिया। हम्म, और डिक्लेरेटिव नॉलेज का क्या मतलब कि हमको पता हो, मतलब एक तरीके से आप कह सकते हैं कि डिक्लेरेटिव नॉलेज ही जो है वो पर्सन वेरिएबल के रूप में जान सकते हैं, प्रोसीजरल जो है वो टास्क वेरिएबल के रूप में मान सकते हैं और कंडीशनल को स्ट्रेटेजी वेरिएबल के रूप में मान सकते हैं। तो पर्सन वेरिएबल मतलब कि आपको एज अ पर्सन आपकी थिंकिंग पैटर्न के बारे में अगर नॉलेज है तो आप डिक्लेरेटिव मेटाकॉग्निटिव नॉलेज रखते हैं, यानी कि व्हाट I know, मैं क्या जानता हूँ या मैं क्या जानती हूँ। फिर प्रोसीजरल, जैसा कि नाम से स्पष्ट है प्रोसीजर, यानी कि हमको ये पता होना चाहिए कि प्रोसेस क्या है, यानी how I use what I know, मतलब कि हम उसको कैसे यूज करें जो हमें पता है, प्रोसेस। फिर कंडीशन, कंडीशन लग जाएगी, इसका मतलब हम उसको कब यूज करें जो हमें पता है या हम उसको कब ना यूज करें। देखिए इसमें ये दोनों चीजें हैं, why what I know could should be used under the specific condition, यानी कि कब किन दशाओं में हमको जो पता है हमको वो यूज करना चाहिए। ओके, तो ये मेटाकॉग्निटिव नॉलेज में हो गया। तो आप डिस्टर्ब कंफ्यूज नहीं होंगे कि डिक्लेरेटिव, प्रोसीजरल, कंडीशनल आप लिखें कि नॉलेज यही है नॉलेज ऑफ पर्सन वेरिएबल, यही है नॉलेज ऑफ टास्क वेरिएबल, और इसी को दूसरे शब्दों में नॉलेज ऑफ स्ट्रेटजी वेरिएबल भी कह सकते हैं।
उसी तरह से metacognitive रेगुलेशन को आप जब पढ़ते हैं तो रेगुलेशन क्या है? कंट्रोल ओवर वंस थिंकिंग और लर्निंग, थिंकिंग अबाउट लर्निंग, यानी कि हम क्या सीख रहे हैं उसके बारे में हम क्या सोचते हैं उस पर हमारा कंट्रोल है कि नहीं, हम उसको रेगुलेट कर सकते हैं कि नहीं। तो इसमें कहीं आपको मिलता है प्लानिंग, मॉनिटरिंग एंड इवेलुएटिंग, कहीं कहीं आपको मिलता है planning, monitoring, controlling and evaluating. तो इसमें भी आप कंफ्यूज मत होइए, तीन या चार दो कोई सा भी लिखेंगे वो सही होगा। और इसमें क्या है, मॉनिटरिंग ऑफ कॉग्निशन और रेगुलेशन ऑफ कॉग्निशन। ओके, फिर नेक्स्ट जो आपको डायग्राम दिखा रही हूँ ये इससे काफी चीजें स्पष्ट हो जाएँगी, लेकिन इसमें एक चीज बस नहीं है, मेटाकॉग्निटिव एक्सपीरियंस का क्लासिफिकेशन नहीं। देखिए यहाँ तीन कंपोनेंट हो गए, यही तीन हम लेके चलेंगे। क्या? मेटाकॉग्निटिव नॉलेज यानी knowledge about one self, metacognitive experience माने कि फीलिंग्स ऑफ अवेयरनेस, यानी कि हम कितना अवेयर हैं उसके लिए हम फील करते हैं कि नहीं, मेटाकॉग्निटिव रेगुलेशन यानी कि उस पर हमारा कंट्रोल है कि नहीं। तो मेटाकॉग्निटिव में डिक्लेरेटिव, प्रोसीजरल, कंडीशनल। डिक्लेरेटिव हमने पढ़ लिया, क्या है? नॉलेज ऑफ वंस ओन यानी पर्सन के बारे में जानना। प्रोसीजरल का मतलब नॉलेज ऑफ द टास्क यानी कि टास्क के बारे में जानना, और कंडीशनल का मतलब वही कि कब यूज करना है, कंडीशन कौन सी लगेगी। उसी तरह से मेटाकॉग्निटिव रेगुलेशन में planning, monitoring, control and evaluation. देखिए प्लानिंग कब चलेगी? बिफोर द टास्क। मॉनिटरिंग कब होगी? During the task. And evaluation कब कब होगा? आफ्टर द टास्क. यानी कि अगर हम कुछ सीखने जा रहे हैं तो उसके पहले हमने क्या योजना बनाई है, हम कुछ सीख रहे हैं तब क्या चल रहा है हमारे दिमाग में, और जब हम सीख चुके तो हम उसका इवेल्युएशन करेंगे कि कौन सी स्ट्रैटेजी काम की या कौन सी काम नहीं की, जो नहीं की उसको अगली बार नहीं दोहराएँगे। ओके, एंड मेटाकॉग्निटिव एक्सपीरियंसेस का इसमें क्लासिफिकेशन है, इसीलिए मैंने इसका तीसरा भी डायग्राम आपके संग शेयर किया। यहाँ देखिए, यानी कि ये तीन डायग्राम आप मिलाएँगे तब जाके metacognition के कंपोनेंट्स पूरे होंगे। नॉलेज में डिक्लेरेटिव, प्रोसीजरल, कंडीशनल याद हो गया, रेगुलेशन में प्लानिंग, मॉनिटरिंग, इवेल्युएटिंग, और एक्सपीरियंसेस में अवेयरनेस, थॉट्स और फीलिंग्स, यानी कि feelings of knowledge, thoughts of knowledge and awareness of knowledge अगर है तब तो आप मेटाकॉग्निटिव एक्सपीरियंस रखते हैं। तो ये तीन कंपोनेंट यानी कि नॉलेज, रेगुलेशन और एक्सपीरियंस मिलके क्या बनाता है? Metacognition. यही सबसे खास बात थी metacognition के कंसेप्ट को समझने के लिए। ओके, अब आप ये जान सकते हैं कि metacognition साइकिल क्या है, यानी कि किस तरह से हम अगर क्लासरूम में metacognition बड़ा पढ़ाना डिस्कस करना चाहें, इन्फ्यूज करना चाहें अपने स्टूडेंट्स में, तो क्या करें। सबसे पहले एसेस द टास्क, <clears throat> जो टास्क है उसका आकलन किया जाए। Then evaluate strengths and weaknesses, हम ये जांचें कि उसमें क्या हमको प्लस पॉइंट्स क्या माइनस पॉइंट्स मिले। देन प्लान दी अप्रोच, फिर एक अप्रोच प्लान की जाए कि क्या करना है, फिर उसको अप्लाई कर दें और फिर लास्ट में क्या करें, सॉरी रिफ्लेक्ट, हम्म कुछ ज्यादा विशेष नहीं। फिर पिलर्स, अगर हम ये सोचें कि कौन से वो तीन स्तंभ हैं या कौन से वो स्तंभ हैं जिन पे metacognition बेस्ड है, तो वो है, सॉरी हाँ, ग्रोथ माइंडसेट कहाँ गया ये, गोल सेटिंग और इवेल्युएशन। अब ग्रोथ माइंडसेट भी कई लोगों के लिए नया टर्म हो सकता है। तो ये टर्म कहाँ से आया? जब कैरोल ड्वेक, है ना, डॉक्टर कैरोल ड्वेक रिसर्च कर रही थी स्टूडेंट्स एटीट्यूड्स टुवर्ड्स फेलियर, तो उन्होंने पाया कि कुछ बच्चे जो फेल हो जाते हैं उनका माइंडसेट दूसरी तरीके का और कुछ लोगों का दूसरी तरीके का। तो उन्होंने दो नामकरण हमको दिए, दो नॉमेनक्लेचर दिए, दो टर्म्स दिए, fixed mindset and growth mindset. तो जो ग्रोथ माइंडसेट अपने पास रखते हैं, अपने साथ रखते हैं, वो क्या मान के चलते हैं कि no that ability is not fixed, so go out and improve it. मतलब वो ये मान के चलते हैं हमारी जो योग्यता है, मतलब हमें लाइफ लॉन्ग लर्नर है ना, हम तो अब ताउम्र सीखना है, तो कहीं भी हमको उसको फुल स्टॉप नहीं लगाना है और हमेशा ये मान के चलना है कि गलती भी हो रही है, अगर ये स्ट्रैटेजी काम नहीं कर रही, यही तो रेगुलेशन कह रहा है metacognition का कि इवेलुएट करते चलिए, अपनी गलतियों को सुधारते चलिए और अच्छाइयों को इंक्लूड करते चलिए और हमेशा ग्रोथ माइंडसेट में रहिए, तो आप हमेशा इंक्विजिटिव लर्नर बने रहेंगे। Then goal setting, जिसमें कि set goals and monitor them. अच्छा, metacognition जब आप सेल्फ रेगुलेटेड लर्निंग पढ़ते हैं, ये एक अलग टॉपिक है, उसमें भी metacognition का रोल है। क्यों? क्योंकि सेल्फ रेगुलेटेड लर्निंग के तीन कंपोनेंट्स हैं, कॉग्निशन, metacognition और मोटिवेशन। तो कहीं कहीं इंटरचेंजेबली भी यूज कर लेते हैं metacognition को सेल्फ रेगुलेटेड लर्निंग के संग। सेल्फ रेगुलेटेड लर्निंग का मतलब कि आप अपने सेल्फ को रेगुलेट करेंगे, किसके लिए? लर्निंग के लिए। तो ये भी इसमें आ जाता है इसके पिलर में। और इवेल्युएशन तो है ही कि evaluate your performance and adjust, यानी कि सिर्फ इवेल्युएट नहीं करना है बट बट कि फॉलो अप भी लेना है, उसको एडजस्टमेंट भी करना है कि खराब चीजों को हटाना है, तब जाकर लर्निंग हमारी फ्रूटफुल होगी। Then how to promote metacognition, being a teacher हमको क्या करना है? सबसे पहले modelling. Teachers can show students how they determine the purpose of their reading. तो इसमें आ जाएगा रीड अलाउड। जोर से जब हम बोलकर पढ़ते हैं तो कई बार हमको चीजें ज्यादा समझ में आती हैं। जब बचपन में बोल बोल के पढ़ते थे ना, तो वो आदत छूट गई। फिर रिपोर्टिंग, फिर क्या करें कि teacher ask students to track moments, sorry in they in the text they find surprising, confusing, यानी कि आप उसको अंडरलाइन कर सकते हैं कि वो हम लोग पढ़ते वक्त करते थे ना, फिर बाद में कहा गया कि नहीं नहीं ऐसे किताब गंदी हो जाती है, लेकिन वो पढ़ाई बहुत अच्छी होती है उससे। और वही बहुत बार चीज़ें आपको याद भी रह जाती हैं कि हम अंडरलाइन कर लेते थे, कोई चीज़ नहीं पता चलती थी या कहीं कुछ की अरे ये तो कुछ गड़बड़ है, हमने पिछली जगह पढ़ा था वो इससे दिक्कत कर रहा था। मतलब कि हमको सिर्फ पढ़ना नहीं है, सिर्फ लिखना नहीं है, सिर्फ उसको सरसरी निगाह पे नहीं दौड़ाना है, बल्कि हमको बीच बीच में पॉज लेने, स्पेस्ड रिपीटिशन, स्पेस बीच बीच में प्रोवाइड करना है कि पढ़िए और फिर उस पर रिफ्लेक्ट करिए कि जितना पढ़ा उसमें क्या चीज़ नई समझ में आई, कौन सी। इसका एक बहुत अच्छी टर्मिनोलॉजी है दी मडिएस्ट पॉइंट। मडिएस्ट पॉइंट का मतलब कि आपको हम क्लास पढ़ाने के बाद एक मडिएस्ट पॉइंट या एक एग्जिट टिकट के टाइप का एक वो होता है, मतलब फॉर्मेट उसमें दिया जा सकता है कि कौन सा सबसे कठिन लगा, कौन सा सबसे कंफ्यूजिंग लगा, कौन सा सबसे अच्छा लगा, या कौन सा ऐसा टॉपिक था या कंसेप्ट था जब आप क्लास में घुसे तो आप दूसरी तरीके से सोच रहे थे और क्लास के बाद आपकी मेंटेलिटी चेंज हो गई। तो इस तरीके का हमको रिफ्लेक्शन स्टूडेंट से कराते रहना है, तभी हम उनके कॉग्निशन, ओवर कॉग्निशन की बात कर पाएंगे, क्योंकि generally students are not able to cognite as well. मतलब हम कॉग्निशन ही नहीं करते, थिंकिंग ही नहीं करते, तो थिंकिंग ओवर थिंकिंग तो एक level, deeper level, upper level की बात है। हम्म, तो ये मेहनत की बात है, प्रैक्टिस की बात है और करने कराने से आ जाएगी। क्यों? Metacognition can be learned. Hmm, then tracking change, teachers use a poll to record students attitudes and notions about a topic. Then questioning, questioning सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जब क्वेश्चन पूछा जाता है तभी हम सोचते हैं, जब क्लास में पढ़ाया जाता है तो हमें लगता है कि हमें सब कुछ समझ में आ रहा है, तब तक टीचर कोई क्वेश्चन पूछ लेता है तो हमें लगता है अरे इसका आंसर तो हमें नहीं आता, या ये क्या कंफ्यूजन है, या ये हम तो समझ नहीं पाए। यानी कि क्वेश्चनिंग क्या करती है, एक तरीके से हमारी थिंकिंग पैटर्न को, अ, स्टिमुलेट करती है। इसीलिए कहा जाता है ना कि क्रिएटिविटी को कल-, अ, कल्टीवेट करने के लिए ब्रेनस्टॉर्मिंग बहुत अच्छा सेशन है कि हमसे बार बार पूछा जाएगा और जल्दी जल्दी हमको सबको जवाब देना है तो हम जरूर कुछ ना कुछ दिमाग में हलचल होगी। Then assessing, students assess sample work to determine what strategies were used and then revising, given the opportunity to revise their work with the added task of reflecting, है ना। यानी कि हम पहले मॉडल के रूप में प्रस्तुत करें, फिर रिपोर्ट हम उनको करने को कहें कि कहाँ दिक्कत थी, कहाँ कमी थी, फिर ट्रैकिंग चेंज, क्या कहीं उन्होंने ट्रैक चेंज हुआ, कुछ थिंकिंग पैटर्न में बदलाव हुआ, फिर उनसे क्वेश्चन पूछ के एक बार कि कैसे आप इसको सोचते हैं, क्या आप इसको समझते हैं, कितना आप समझ पाए, फिर वो असेस करें, सेल्फ असेसमेंट करें एंड then revise, यानी कि रिफ्लेक्टिव मोड में फिर से उस टॉपिक को समझने की कोशिश करें। अगर इतना हर बच्चा कर लेगा then निश्चित रूप से उसकी लर्निंग जो होगी वो बेटर एंड परमानेंट हो जाएगी। Then at last we can conclude our topic of metacognition in the way that metacognition lies at the root of all learning. सभी प्रकार के अधिगम के मूल में है metacognition. और क्या है कि सेल्फ नॉलेज, यानी कि हम metacognition knowledge, metacognitive knowledge, जिसमें आपको अपने बारे में ज्ञान हो, अवेयरनेस हो, हम जागरूक हों किस विषय में, how and why we think as we do, हम जो करते हैं उसके बारे में हम ऐसा क्यों सोचते हैं। देखिए क्यों की बात हम सोचना बंद कर चुके हैं, बिल्कुल नहीं सोचते, बस जो होता है वो होता जाता है और हम दिमाग को नहीं चलाते हैं। And the ability to adapt and learn, अब जब ability to adapt and learn में ग्रोथ माइंडसेट आ जाएगा कि हमारे में योग्यता होनी चाहिए कि हम अपने आप को अडेप्ट कर सकें। जैसे हम लोग ऑफलाइन से ऑनलाइन मोड में आ गए तो हमने अडेप्ट किया अपने आप को, नहीं करते तो हम नहीं सफल हो पाते, लेकिन हमने कर लिया तो हम सफल हैं। तो ग्रोथ माइंडसेट है हमारे पास। And are critical to our survival as individuals, और हम अपने ओन सर्वाइवल के लिए भी क्रिटिक, हमारे क्रिटिकल व्यू पॉइंट हो, अगर ऐसा हो तो वेल एंड गुड। और ये किसका कथन है, कहाँ से लिया गया, जेम्स जल, जल ने 2011 में from brain to mind using neuroscience to guide change in education. देखिए कितनी नई नई बातें, नई नई चीजें आ गई हैं। हम्म, तो ये रहा metacognition आपके लिए। ओके, सो I hope कि आपको ये टॉपिक अच्छा लगा होगा, आपको समझ में आया होगा, कुछ नया आपने सीखा होगा। Okay, so done from my side.